बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं Complex Analysis. हमारे पास उसका Lecture 26 है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood AP Mathematics है। यहाँ पर FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम डिस्कस करेंगे, हमारे पास इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Green Theorem. Statement है, if C is a curve enclosing the area S, then हमारे पास integral P dx plus Q dy is equal to surface integral partial Q over partial x minus partial P over partial y is equal to dx into dy. देखें, थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर दूं। हमारे पास ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये हमारे पास क्लोज कर्व है। अब आप यहाँ से इसको एक्स एक्स एक्सिस से मिलाएं, ये हमारे पास x is equal to A point है और x is equal to B। इसी तरह आप इसको अलॉन्ग वाई एक्सिस मिलाएं, ये हमारे पास पॉइंट ई है और इधर से मिलाएं इसको, ये हमारे पास F है, यानी y is equal to E और y is equal to F। ये हमारे पास कर्व जो अलोंग x axis है, इसको हम लिखते हैं y is equal to f of two x, या y2 लिख लें। ये कर्व जो हमारे पास है, ये हमारे पास y1 is equal to f one of x। अगर इसको नाम a बोल दिया जाए, इसको हम कैपिटल B बोल दें और इसको हम कैपिटल E से डिनोट कर दें और इसको हम कैपिटल F। तो देखें A E B, A E B जो हमारे पास कर्व है वो है y2 is equal to f of two x. इस तरह हमारे पास curve A F B, A F B जो कर्व हमारे पास यहाँ पे y1 is equal to f f one of x, जो हमारे पास x की लिमिट है x is equal to A, x is equal to B। अब आप देखें ये वाली हमारे पास जो कर्व है E B या ऐसे लिख लें ए बी ई, या ऐसे भी आप इसको बोल सकते हैं E A F. E A F हमारे पास जो है ये है x one is equal to g one of y, और ये हमारे पास E B F, E B F जो हमारे पास कर्व है x two is equal to g of two y. देखें E B F, E B F जो कर्व हमारे पास है x two is equal to g of two y. इस तरह E A F, E A F जो कर्व है x one is equal to g one of y, जो वाई की लिमिट्स हैं y is equal to E, y is equal to F. हमारे पास जो Green Theorem है जिसका हम प्रूफ करेंगे Green Theorem, वो हमारे पास है single integral P d x plus Q d y is equal to surface integral partial Q over partial x minus partial P over partial partial y into d x d y. देखें पहले मैं इस पार्ट को कंसीडर कर लेता हूँ। कंसीडर हमारे पास partial P over partial y d x d y surface integral. तो देखें हमारे पास जो x की लिमिट है वो ए टू बी और जो हमारे पास y की लिमिट्स हैं, y की लिमिट्स जिसको हम लिख सकते हैं f one of x to f two of x, क्योंकि पहले हमारे पास देखें पहले हमारे पास जो लिमिट्स होंगी वो x की होंगी। और इसको मैं चेंज कर दूँ ऑर्डर को, जब हम ऑर्डर लिखेंगे partial P over partial y d y d x, जो फर्स्ट लिमिट है ये y की होंगी, जो सेकंड लिमिट है वो x की होंगी, यानी y one से y to, x one से x टू। देखिए हमारे पास जो x की लिमिट्स हैं ए टू बी है और y one y to की लिमिट जो है f one of x f two of x. Partial P over partial y d d y d x. Note करें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई। देखिए partial P over partial y d y, देखिए जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे with respect to y, derivative with respect to y है, इंटीग्रेशन भी विद रिस्पेक्ट टू वाई है, आप इसमें कैंसिल फंक्शन क्या आ जाएगा पी पी। जो अब यहाँ सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है, जो पी ये भी फंक्शन एक्स और वाई का है, जो क्यू है ये भी फंक्शन एक्स और वाई में है। तो हम लिखेंगे x y limit f one of x to f two of x d x. अब देखें ये किसकी लिमिट है, वाई की, ये वाई की जगह पे पुट करेंगे हमारे पास आ जाएगा a to b रिप्लेस करें पी ऑफ एक्स वाई की जगह पे F two of x minus P x व लोअर लिमिट वाई की जगह पे एफ वन ऑफ एक्स। आगे हमारे पास है integration with respect to x. अब अप्लाई कर दें a to b f of x व f two minus P x व f one d x. Integration apply करें ए टू बी। जब आप लोअर लिमिट को अपर लिखेंगे, अपर को लोअर, तो क्या आएगा साइन नेगेटिव का। B to a P x व f two d x minus a to p P x व एफ वन डी एक्स। देखें a to b, a to b, initial point भी बी है और टर्मिनल पॉइंट भी क्या है बी। अगर इनिशियल पॉइंट और टर्मिनल पॉइंट सेम हो तो वो कर्व क्या होती है, क्लोज्ड। इसको हम लिख सकते हैं P P D x. Simple लिख लें पी एक्स वाह वाह, आपने लिखा था एफ वन, जिसको मैं सिंपल क्या बोल सकता हूँ पी। तो देखिए हमारे पास यही इसको तरीका था हमारे पास। ये देखिए मैंने आपको फिगर भी क्लियर कर दी, इंटीग्रेट किया, वही देखें b to a, a to b, negative common ले लें। तो अब आप देखें b to a, a to b, देखें इनिशियल और टर्मिनल पॉइंट सेम है तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, क्लोज कर P d x. Similarly second भी हम ऐसे करेंगे। अब हम इसको लेंगे क्यू ऑफ को। देखिए हमारे पास surface integral S partial Q over partial x d x d y. तो आप देख लें अगर आपके ये आपके पास जो फर्स्ट लिमिट होगी इस आर्डर पे जो एक्स की होगी और जो बाद वाली लिमिट होगी वो किसकी होगी, वाई की। तो हमारे पास partial Q over partial x d x d y. तो लिखें एक्स की लिमिट क्या थी आपके पास, g one of y, x two की लिमिट थी जी टू ऑफ वाई, और वाई की लिमिट एक ई थी और वाई की लिमिट दूसरी क्या थी, एफ। तो लिखें e to f g one of y g two of y. जब आप इसको करेंगे with respect to x integrate तो integration derivative cancel, E to f, तो क्या आ जाएगा क्यू। क्यू किसका फंक्शन है, एक्स एंड वाई का। Limit g one g one of y से जी टू ऑफ वाई। देखें upper limit minus lower limit, वो आप इसकी लिमिट को अलग इसको इसकी इंटीग्रेशन अलग कर दें और इसकी इंटीग्रेशन अलग अप्लाई कर दें। जब आप लोअर लिमिट को अपर, अपर को लोअर में चेंज करेंगे तो बाहर क्या आएगा, नेगेटिव। देखें इसका इनिशियल पॉइंट और टर्मिनल पॉइंट जो क्या है तो इसको चेंज करेंगे, इसके इनिशियल टर्मिनल पॉइंट को सेम करना चाहिए। तो आप देखिए इसको क्या लिखते हैं, क्यू डी वाई। आगे बाद जो फर्स्ट आया था वो R partial P over partial निकाला था हमने, वो equation number sorry equation number one और ये equation number two, adding equation one and two. तो देखिए हमारे पास Green's Theorem का प्रूफ हो गया। देखें Green's Theorem को आप कैसे अप्लाई करेंगे। देखें पहले P है तो आपके पास पहले जो कि बाद में Q है तो पहले Q का डेरिवेटिव आएगा with respect to x, P का डेरिवेटिव आएगा विद रिस्पेक्ट टू y। देख लें P का derivative with respect to y और Q का derivative with respect to x। जो बाद में लिखा होगा वो पहले आएगा, जो पहले लिखा जाएगा उसको हम बाद में लिखेंगे। देखिए हमारे पास नेक्स्ट भी हमारे पास जो थ्योरम है Cauchy Fundamental Theorem, ये भी इंपॉर्टेंट है। थ्योरम स्टेटमेंट है if f of z is complex valued function such that f of z is analytical on with and close contour. देखिए हमारे पास f of z क्या है, एनालिटिकल फंक्शन। एनालिटिकल फंक्शन वो होता है जो काशी रमानियन इक्वेशन को क्या करे, सेटिस्फाइड। काशी रमानियन इक्वेशन क्या थी कि partial u over partial x is equal to minus partial v over partial y, फिर partial v over partial x बराबर था partial u over partial y। इसका मतलब partial u over partial x, partial u over partial y, partial v over partial x, partial v over partial y। ये सारे हमारे पास जो डेरिवेटिव हैं ये कंटिन्यूस हैं इन डोमेन डी। अगर आप देखें तो आप Complex नंबर को चेंज करते हैं C f of z d z को। नेक्स्ट है f dash of z is continuous then close curve C f of z d z is equal to zero. ये हमारे पास इंपॉर्टेंट थ्योरम है। देखें हमारे पास हम इसको चेंज करते हैं पहले तो क्या तरीका था आपके पास C f of z d z. हमारे पास जो एफ ऑफ जेड था उसको आप लिखते थे u plus एओटा we, जिसको आप डब्ल्यू भी बोलते थे, w is equal to f of z। तो डब्ल्यू आपके पास होता था u plus एओटा we और z आपके पास क्या है, x plus एओटा वाई। जब डी जेड लेंगे d x plus iota d y, यहाँ रिप्लेस करें C f of z u plus iota v d z d x plus iota d y, इनको मल्टीप्लाई करें u d x plus iota u d y plus iota v d x iota square iota square v d y.
C iota term को इकट्ठी कर लें आप, योटा कॉमन आ जाएगा आपके पास u d y plus v d x, iota square minus one, ये क्या हो जाएगा माइनस वन। तो यहाँ से u d x minus v d y, तो ये हमारे पास इक्वेशंस आ गई। देखिए मैंने इसको चेंज कर दिया फंक्शन की फॉर्म में, ये देख लें u d sorry f of z u plus iota v, z is equal x plus iota y, d z is equal to d x plus iota d y. तो ये मैंने Green Theorem लिखा है। देखें जब आपने Green Theorem लिखा था वहाँ पी आपने यूज़ किया था, close interval p d x plus q d y, answer बराबर आया था surface integral partial q over partial x minus partial p over partial y d x d y. अब आप देखें close curve C u d x plus v d y, देखें यहाँ यू ने काम किया है पी का और वी की जगह पे क्या है क्यू, तो चेंज कर दें आप इसको। डबल इंटीग्रल देखें यहाँ आर लिख लिया करें, एस लिख लें, डी, ये आपके आप, आप डिपेंड करता है। तो अब आप देखें पहले वी आएगा, partial v over partial x, क्योंकि पी की काम यू कर रहा है और क्यू का काम क्या कर रहा है वी, यानी पी की जगह पे क्यू रिप्लेस कर दें, क्यू की जगह पे वी रिप्लेस कर दें। तो लिखें इसको minus partial u over partial y d x d y, partial v over partial x को हम we x लिख सकते हैं, partial u over partial y को हम सिंपल यू वाई लिख सकते हैं। तो देखें मैंने f of z x plus iota y d x plus iota d y की वैल्यू मैंने यहाँ रिप्लेस की, जो मैंने अभी आपको बताया था किसके इक्वल है, इसके इक्वल वैल्यू आई थी। तो देखें आप चेक कर लें, हमारे पास जो वैल्यू वो हमारे पास देखें इसके इक्वल थी। और मैंने आपको बोला था जो काशी रिमानियन इक्वेशन है वो आपने लिखा था कि partial u over partial x बराबर था partial v over partial y, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं u x is equal to v y, और दूसरा partial v over partial x बराबर था minus partial u over partial y, जिसको मैं लिख सकता हूँ v x is equal to minus u y. Using Green theorem, अभी मैंने आपको Green Theorem बताया है। Green Theorem हमारे पास क्या था, अभी मैंने आपको लिख के बताया, close curve C u d x plus v d y, Green theorem, surface integral partial v over partial x minus partial u over partial y d x d y, इसको हम सिंपल लिख सकते हैं ऐसे V x minus u y d x d y. जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो गौर करनी है आपने, जो बाद में जो पहले लिखा जाएगा उसका उस जो देखें यू का डेरिवेटिव आएगा पार्शियल वाई और वी का डेरिवेटिव आएगा पार्शियल एक्स। जो पहले लिखा जाए वो बाद में आएगा नेगेटिव के साथ, जो बाद में लिखा जाएगा वो पहले। यहाँ देखिए हम अप्लाई करेंगे, ये हमारे पास क्या है यू, यू का डेरिवेटिव आएगा पार्शियल वाई और वी का डेरिवेटिव आएगा पार्शियल एक्स, और ये पहले लिखा जाएगा माइनस we x और माइनस यू वाई क्योंकि इसके साथ नेगेटिव है। इसी तरह इसको भी चेंज करें, क्या आएगा u x minus v y, u x minus v y d x d y. यहाँ हमने क्या अप्लाई किया, Green's Theorem को। अब आप देखें अगला पॉइंट हमारे पास क्या है, ये हमारे पास क्या है काशी रिमानियन इक्वेशन, मैंने आपको लिख के बताई है कॉशी रिमानियन इक्वेशन, इसका यूज़ करेंगे। अब आप देखें माइनस we x की जगह पे, माइनस we x की जगह पे पुट कर दें यू वाई, क्या आ जाएगा u y minus u y, u y से यू वाई कैंसिल जीरो, तो जीरो की इंटीग्रेशन क्या होती है डेफिनेट इंटीग्रल में जीरो की इंटीग्रेशन जीरो। इसी तरह you x, ये देखें you x की जगह पे क्या पुट कर दें v y, v y minus v y cancel, तो क्या आ गया जीरो। तो ये हमारे पास क्या इंटीग्रेशन आ गई जीरो। अब देखें ये सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है कि अगर आपके पास जो कंटूर इंटीग्रेशन है, अगर आपके पास वो जो पॉइंट है विद इन डोमेन होगा तो जो क्लोज कर्व है उसका जो Complex इंटीग्रेशन होगी वो किसके बराबर होगी, जीरो के। देखिए Important Example है, evaluate the integral sine hyperbolic z e की power z plus z over z square minus four z square plus nine d z where C is a unit circle. देखिए यूनिट सर्कल का क्या मतलब है कि जिसका रेडियस आपके पास क्या हो वन। इसका मतलब हमारे पास जो यूनिट सर्कल है, ये हमारे पास अगर यूनिट सर्कल है ये one minus one iota minus iota, जो आपके पॉइंट है वो इनके दरमियान रहेंगे विद इन। अब इसको देखें, इनको आप चेक करें डिनोमिनेटर को, z square minus four is equal to zero, z square is equal to four, z absolute is equal to four, तो z is equal हमारे पास क्या आ जाएगा प्लस माइनस टू। इस तरह आप देखें z square is equal to minus nine और z square is equal to plus minus three iota. अगर आप देखें प्लस माइनस टू वो भी इस डोमेन से बाहर है और प्लस माइनस थ्री एयोटा वो भी इस डोमेन से क्या है बाहर है। तो इस थ्योरम के मुताबिक कॉशी, Cauchy Fundamental Theorem के मुताबिक, Cauchy Fundamental Theorem के मुताबिक इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा ज़ीरो।
तो देख लें हमारे पास, मैंने आपको बताया कि पहले इसको ज़ीरो पुट कर लें, फिर इसको ज़ीरो पुट कर लें। इसकी वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस थ्री होता है, इसकी वैल्यू प्लस माइनस टू। देखें जो उस डोमेन से क्या होगी बाहर, तो Cauchy Fundamental Theorem के मुताबिक इसका आंसर क्या होगा, ज़ीरो। नेक्स्ट एग्जाम्पल आप देखें, एग्जाम्पल नंबर टू, integral cos hyperbolic z plus z square over z plus three, z plus five, z plus three d z where c absolute is equal to two. अगर आप देखें तो हमारे पास सर्कल जो है उसका रेडियस क्या है, टू, क्योंकि आपको पता है कि z एब्सोल्यूट किसके बराबर है, r की क्या वैल्यू क्या है, टू। देखें two minus two, two iota minus two iota, क्योंकि एक्स एक्सिस आपका रियल एक्सिस होता है और वाई एक्सिस आपका इमेजिनरी एक्सिस होता है। तो आप आप देखें इसको जीरो पुट करें, z is plus five is equal to zero, z is equal to minus five. देखें ये जो माइनस फाइव है इस डोमेन से क्या है, बाहर है। इस तरह z plus three is equal to zero, z is equal to minus three. देखें माइनस थ्री भी इस डोमेन से बाहर है, इसका मतलब Cauchy Fundamental Theorem के मुताबिक इसका इंटीग्रल क्या होगा, ज़ीरो। ये हमारे पास वेरी, इसका जो आंसर आएगा वो ज़ीरो आ गया। ये हमारे पास वेरी वेरी Important lecture है। अगर इसमें कोई आपको इशू हो तो आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं।